महात्मा गांधी के विचार ने पूरी दुनिया को प्रेरित किया डॉक्टर मार्टिल लिथर इंग जूनियर हो या नेलसल मंडेला जैसी महान विभूतियां हर किसे गांधी जी के विचारों से सक्ति पाई और अपने लोगों को समानता और सम्मान का हग दिलाने के लिए लंबी लड़ाई लड़ सके पुझ्य बापु ने किसानों, गाउं, स्लमीकों के अधिकारों के रक्षा, स्वच्छता, सिक्षा के प्रसार जैसे अनेक विश्वों पर अपने विचारों को देश्वास्यों के सामने रखा इसे गांधी चार्टर भी कहते हैं बापु लोग संग्राहक थे, लोगों से जूड़ जाना और उन्हें जोड लेना बापु की विश्यस्ता थी यह उनके स्वभाव में था, यह उनके व्यक्तित्व की सबसे अनूठी विश्यस्ता के रूप में हर किसे न अनुभव किया उन्होंने प्रतेग व्यक्ति को यह अनूभव कराया, कि हुआ देश के लिए सबसे महत्वपूर और नितांत आवश्यस्ता बापु ने हम सबको एक प्रेणादा एक मंतर दिया था, जिसे अक्सर गांधी जी का तलिस्मान के नाम से जाना जाता है उसमें गांधी जी ने कहा था, मैं आपको एक जंतर देता, जब भी तुम्हें संदेह हो या तुम्हारा अहम तुम पर हावी होने लगे, तो यह कसोटी अजमा हो जो सबसे गरीब और कमजोर आदमी तुमने देखा, उसकी शक्र ने याद करना और अपने दिल से पूछो, कि जो कदम उठाने का तुम विचार कर रहे हो, वह उस आदमी के लिए कितना उप्योगी होगा, क्या उससे कुछ लाप पहुँचेगा? क्या हम कुछ भी खरीदारी के लिए जाएं, तो पल भर के लिए, पुझ्य बापो को स्मनर कर सकते हैं, पुझ्य बापो के उस जंतर का स्मनर कर सकते हैं, क्या हम खरीदारी करते समय सोच सकते हैं, कि मैं जो चीज खरीद रहा हूँ, उससे मेरे देश के किस नागरीद का ल भागेशाली होगा जिसका डारेक या इंडारेक आपकी खरिदी से लाव होगा और गरीब से गरीब को लाव होगा तो मेरी खुशी अधिक से अधिक खुशी जब गांदी जी ने कहा था कि सफाई करोगे तो सवतंतरता मिलेगी शाल उनको मालूम भी नहीं होगा यह कैसे हुआ पर यह हुआ भारत को सवतंतरता मिली इसी तरह आज हमको लग सकता है कि मेरे इस छोटे से कार्य से भी मेरे देश के आर्थिक उन्नती में आर्थिक स्वसक्ति करण में गरीब को गरीबी के खिलाब लड़ाई लड़ने की ताकत देने में मेरा बहुत बड़ा योगदान हो सकता है और मैं समझता हूँ कि आज के युकी यही सच्ची देश भक्ति है यही पुझ्य बापु को कार्याजली है